Hello दोस्तों, welcome to Toppers Tak। Class 12th की मैथमेटिक्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Class 12th में मेरे भाई हम आज स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नंबर 3 जो आपका है मैट्रिसेस, जिसे आप हिंदी में कहते हैं आप भी, उसके कुछ Important questions. ठीक है, आज मतलब कुछ Important questions आज बात किए जाएंगे, कुछ कल बात किए जाएंगे। मतलब इसमें जितने क्वेश्चंस हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, जो Important questions हैं, या फिर जो क्वेश्चन पेपर में आने वाली संभावनाएं हैं 2022 में, आप चाहे उत्तर प्रदेश बोर्ड से हो, आप झारखंड से हो, राजस्थान से हो, मतलब किसी भी बोर्ड से हो, तो आपके लिए ये लेक्चर बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। ठीक है मेरे भाई, देखो हम बात करते हैं चैप्टर नंबर 3 आपका क्या है, matrices आप भी, जिसे आप हिंदी में कहते हैं। आज की क्लास में हम कुछ क्वेश्चंस उठाएंगे जो बेसिक क्वेश्चंस हैं और धीरे धीरे हम ऊपर लेवल तक जाएंगे। ठीक है, एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी इसमें इंक्लूडेड रहे, क्योंकि आप देख रहे हैं अगर आप एक साल का, दो साल का प्रीवियस, प्रीवियस ईयर आप उठा लें, अब 2021 में पेपर हुआ नहीं, 2020 का उठाएं, 19 का उठाएं, तो आप उसमें देखेंगे नंबर ऑफ क्वेश्चन जो एनसीईआरटी से हैं ज़्यादा बन रहे हैं। ठीक है, तो हम एनसीईआरटी प्लस जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपके अनसॉल्व पेपर आते हैं उनमें से हमने क्वेश्चन उठाया है चैप्टर नंबर 3 आपका। चैप्टर नंबर 2 का भी मैंने करा दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। 2 लेक्चर मैंने कंप्लीट किया, जब 12-15 क्वेश्चन कराया हूँ बहुत ही अच्छे कंसेप्ट के साथ। ठीक है मेरे भाई, तो पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा और किस तरह से आपको पेपर में हर एक क्वेश्चन लिखना है मैं पूरा एकदम सॉल्यूशन करके बताऊंगा। ठीक है मेरे भाई, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं होगी। देखो हम इस क्वेश्चन, हम इस चैप्टर में मतलब नंबर ऑफ क्वेश्चन तो करेंगे ही, और जो नहीं हो पाएगा उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तो हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे जो छोटे क्वेश्चन हैं और अपर लेवल तक हम जाएंगे, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक है, क्या पता हम जो क्वेश्चंस कराएं वो क्वेश्चन भी आपको आ रहा हो तो कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा पेशेंस रखिए। क्या पता हम जैसे छोटा क्वेश्चन स्टार्ट करें तो क्या पता धीरे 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 और भी बड़ा क्वेश्चन जाए। ठीक है, और यहाँ से आपको एक चीज़ सीखने को मिलेगा, क्वेश्चन पेपर में कैसे आते हैं या पेपर मतलब कैसे आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। देखो क्वेश्चन को आप जल्दी अगर मान लो 5 नंबर में आया, आप 3-4 लाइन में सॉल्व कर दिए, 5 लाइन में तो भी दिक्कत है। जैसे नम जैसे वेटेज जिस क्वेश्चन का जैसे ज़्यादा है उसी तरह से आपको क्वेश्चन अगर 2 नंबर में है जल्दी से सॉल्व कर दो, 2 लाइन में 3 लाइन में, लेकिन अगर 5 लाइन के 5 नंबर का क्वेश्चन है तो आपको 6 7 8 लाइनें तो लिखनी ही पड़ेंगी। अगर आठ, आठ क्वेश्चन का तो कम से कम एक पेज आप लगाइए। ठीक है, मतलब टाइम कम लगे और आपके क्वेश्चन भी ज़्यादा ठीक है हों, तो ऐसे आपको क्वेश्चन को मैनेज करना रहेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आपका आव्यूह का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं।
आइए दोस्तों मेरे भाई चलिए
बहुत ही बेसिक क्वेश्चन स्टार्ट किया हमने कि यदि किसी आव्यूह में 24 अवयव हैं तो इसकी संभव कोटियां क्या हैं। क्वेश्चन 2 नंबर में भी कई बार आया है और 1 नंबर में भी कई बार आपका क्वेश्चन ये आया है। ठीक है, देखो कह रहा है कि यदि किसी आव्यूह में, कोई आव्यूह आपके पास है मैट्रिक्स है, उसमें एलिमेंट कितने, नंबर ऑफ एलिमेंट 24 हैं, तो कह रहा है इस 24 के जो अवयव हैं उसको कितने कोटियों में आप बना सकते हैं, मतलब इसकी कितने पॉसिबल ऑर्डर हो सकते हैं, संभव कोटियाँ कितनी हो सकती हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पर आप लिखेंगे, अगर 2 नंबर में क्वेश्चन आता है तो आप इस तरह से लिखेंगे कि 24 अवयव के लिए, 24 अवयव के लिए संभव कोटियाँ, संभव कोटियाँ, ठीक है। अगर दो नंबर में आता तो आपको ऐसे लिखना रहेगा, चौबीस अवयवों के लिए, चौबीस अवयवों के लिए संभव कोटियाँ कितनी हो जाएंगी। देखो समझना है, जो आपको एलिमेंट दिया गया है चौबीस, ठीक है, चौबीस अवयव दिए गए ना, अब चौबीस को आप गुणनखंड कितने, कितने तरीके से कर सकते हैं, तो देखो आप चौबीस को एक गुणे चौबीस भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें एक रो और चौबीस कॉलम भी हो सकता है, या आप इसमें चौबीस रो एक कॉलम भी बना सकते हैं, है कि नहीं। जैसे मैं आपसे कहता हूँ ये दो तीन पाँच है, छः सात आठ है, ठीक है, ये आपका क्या है, एक मैट्रिक्स है। इसमें देखो एक दो तीन, तीन रो हैं और दो कॉलम हैं, ठीक है मेरे भाई। अच्छा, आप इस जो आपके छः अवयव दिए गए हैं इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं, दो तीन पाँच इस तरह से लिख लें, दो तीन पाँच इस तरह से लिख लें, छः सात आठ इस तरह से लिख लें, छः सात आठ इस तरह से लिख लें। अब देखो एलिमेंट भी छः ही हैं, हाँ, अब, अब देखो आप यहाँ पर देख रहे थे तीन रो था और दो कॉलम था, यहाँ पर देखो दो रो हो गया तीन कॉलम हो गया। मतलब इसी तरीके से आप कितने तरीके से इसको एडजस्ट कर सकते हैं इस 24 एलिमेंट वाले अवयव को, ठीक है। यहाँ पर मैंने छोटा सा एक एग्जांपल लिया था केवल आपको समझाने के लिए। तो इसी प्रकार से अगर आप एक रो चौबीस कॉलम बना रहे हैं तो भी हो सकता है, आप चौबीस रो एक कॉलम बना सकते हैं तो भी हो सकता है, ठीक है। तो इसको मैं इरेज कर देता हूँ। देखिए अब चौबीस का एक फैक्टर एक गुणे चौबीस हो गया, एक आपका चौबीस गुणे एक हो गया। आप इसको क्या लिख सकते हैं, दो गुणे बारह लिख सकते हैं, ठीक है, दो रो बारह कॉलम आप इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है, बारह, या आप इसको बारह गुणे दो में भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है, ये हो गया आपका। इसके बाद छः गुणे चार इस तरह से आप लिख सकते हैं, चार गुणे छः इस तरह से लिख सकते हैं। देखो चौबीस तब भी आएगा, छः चौके चौबीस, चार छः चौबीस, एक गुणे चौबीस, चौबीस गुणे एक, बारह दुनाई चौबीस, बारह दुनाई चौबीस, ठीक है। इसके बाद आपका कितना हो जाएगा, आपका हो सकता है आठ यानी चौबीस, ठीक है, तो आठ गुणे तीन इस तरह से भी लिख सकते हैं और तीन गुणे आठ इस तरह से भी लिख सकते हैं। क्या और हो सकता है इसमें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, आठ, तो एक दो हो गया, तीन, तीन अट्ठे चौबीस, चार छः चौबीस। अब देखो चौबीस किसी में नहीं आएगा, ठीक है। अब देखो इतने ही पॉसिबल ऑर्डर आपके हो सकते हैं, संभव कोटियाँ आपकी यही छः, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ संभव कोटियाँ आपकी हो सकती हैं। वो किस तरह से बनाई जाएंगी, इस तरह से बनाई जाएंगी, हर एक आपको इस तरह से लिखना पड़ेगा, ठीक है मेरे भाई। कोई प्रॉब्लम इसमें हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि अब देखो क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। ये तो बेसिक क्वेश्चन था, केवल आपको जो अवयव देखो अब ये इस जगह से आपको मान लो बारह दे दिया गया है, बारह अवयव, तो बारह का आप गुणनखंड कर सकते हैं। मान लो छः अवयव दे दिया गया, तेरह अवयव दे दिया गया, पंद्रह अवयव दे दिया गया, तो इनका आप जितने तरीके से गुणनखंड कर सकते हैं आप उसी तरीके से तोड़ लें, उतने आपके पॉसिबल ऑर्डर हो जाएंगे। कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होगी क्वेश्चन में। क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बस आपको पेशेंस रखना है और हर एक क्वेश्चन को आपको अटैम्प्ट करना, जितने क्वेश्चन मैं आपको कराने वाला हूँ।
अगर आप जितने क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, देखो आप ज़्यादा हमें देखो ऐसा नहीं है कि आप केवल पाँच पाँच क्वेश्चन करो और आप भी में पास हो जाओ, नहीं, हाँ आपको कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन कराएंगे आने वाले lectures में अपने, ठीक है। तो Subscribe करके रखना और हर एक चैप्टर का कराऊंगा, तो Subscribe करना, जिससे कि शाम सात बजे आपको ये क्लास मिलेगी, शाम सात बजे, ठीक है, सात पी एम पर आपको डेली मिलेगी और आप इसको बेहतरीन तरीके से पढ़ें। हर एक क्वेश्चन मैं आपको डिफाइन करूंगा जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आए हैं या आने वाली संभावनाएं हैं, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लें, फिर मैं इरेज कर देता हूँ। आइए मेरे प्यारे भाई, देखो क्वेश्चन नंबर दूसरा देखो क्या कह रहा है कि एक दो क्रॉस दो आव्यूह है जिसका A equals to A I J की रचना कीजिए, जिसके अवयव जिसके अवयव जो दिए गए हैं वो ए आई जे बराबर आई प्लस जे का होल स्क्वायर बटे में दो। क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ठीक है, बहुत ही बेसिक कंसेप्ट के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो आपको हालांकि अगर कुछ बच्चों को आ रहा होगा तो उनको बहुत आसान क्वेश्चन लग रहा होगा, लेकिन अभी हम धीरे धीरे और अच्छे क्वेश्चंस पर आएंगे, ठीक है। देखो हर एक, देखो ऐसा नहीं कि हर एक बहुत ज़्यादा हाई क्वेश्चन करा दिया जाए और बहुत ज़्यादा लो क्वेश्चन करा दिया जाए। हमारा मतलब है कि दोनों क्वेश्चन मिक्सअप रहें, जिससे कि अगर मान लो हाई भी आ जाए तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो और आपको लो क्वेश्चन भी आ जाए तो भी कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो बहुत हाई क्वेश्चन आपने नहीं पूछता है, बस बेसिक क्वेश्चन पूछा पूछता है जो आपसे सॉल्व हो जाए, ठीक है। आइए, कह रहा है कि एक आपको दो क्रॉस दो आव्यूह दिया गया A is equals to A I J, ठीक है। तो देखो अगर हमें एलिमेंट नहीं पता है, ठीक है, अब अब देखो कह रहा है कि उसके अवयव इस तरह से दिए गए हैं, अब इन्हीं का आपका प्रयोग करके उनके अवयव निकालने हैं, लेकिन एक चीज़ हमको कहा गया है वो आव्यूह कैसा है, दो क्रॉस दो का आव्यूह है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं जब हमको एलिमेंट नहीं पता रहते तो हम आव्यूह कैसे मानते हैं, ये आपका हो जाएगा A I A one one, A one one, ये आपका हो गया ए वन टू, ये आपका हो गया ए टू वन और ये आपका हो गया ए टू टू, ठीक है। ये दो क्रॉस दो का आव्यूह आपके पास हो गया, दो क्रॉस दो आव्यूह आपके पास हो गया, ठीक है। अब देखो इसमें कह रहा है कि एक अवयव, देखो अवयव आपको नहीं दिए गए कि इसके ए वन वन की जगह क्या रखें, ए वन टू की जगह क्या रखें या ए टू वन की जगह क्या रखें कि ए टू टू की जगह क्या रखें, लेकिन लेकिन आपको ये चीज़ दे दिया गया जिसके अवयव, अब यहाँ से आपको अवयव निकालने पड़ेंगे। ये जो आपको कंसेप्ट दिया गया है ये क्वेश्चन, यहीं से आपको अवयव निकालना पड़ेगा। आई क्या होता है, आई वा रो, और जे क्या होता है, जे वा कॉलम, ठीक है। तो आई और जे, आई और जे की जगह आपको यही वैल्यू आपको रखनी पड़ेगी, पहला रो पहला कॉलम, पहला रो दूसरा कॉलम, दूसरा रो पहला कॉलम और दूसरा रो दूसरा कॉलम, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आइए अगर हम ए वन वन के लिए बात करते हैं, ए वन वन के लिए बात करते हैं, तो क्वेश्चन में आओ आई जे, आई की जगह भी एक और जे की जगह भी एक, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ए वन वन, आई की जगह एक रखा, जे की जगह एक रखा, तो क्वेश्चन क्या हो गया यहाँ पर वन प्लस वन का होल स्क्वायर बटे में दो, मतलब एक एक दो, दो का स्क्वायर बटे में दो, और दो के स्क्वायर को आप लिख सकते हैं चार बटे में दो, मतलब कितना हो गया ये आपका दो हो गया। मतलब हमको ए वन वन पहला रो पहले कॉलम की जगह हमको क्या एलिमेंट मिल गया, दो। अगर हम मेरे भाई बात करते हैं ए टू वन दूसरा रो पहले कॉलम की, तो इसका मतलब यहाँ पर आएंगे तो ये आपका हो जाएगा ए, आई की जगह दो रखो, जे की जगह एक रखो, रख दिया यहाँ पर। क्वेश्चन आगे क्या कह रहा है, यहाँ पर आई जे मतलब दो प्लस का एक का होल स्क्वायर बटे में दो, तो दो एक तीन, तो ये हो जाएगा तीन का स्क्वायर बटे में दो, तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, नौ बटे में दो, इसको ऐसे छोड़ दो, पॉइंट वगैरह में नहीं लिखना आपको, ठीक है। अब हम बात करेंगे ए टू वन की, दूसरा रो पहला कॉलम, ठीक है। देखो क्वेश्चन में आओ, आई की जगह दो रखेंगे, जे की जगह एक रखेंगे, तो ए दो एक हो गया। अब यहाँ पर आओ आई जे, तो आई की जगह कितना हो जाएगा दो, जे की जगह एक, दो प्लस एक बटे में दो, तो यहाँ पर हो गया इसका स्क्वायर, तो दो एक तीन, तो तीन का स्क्वायर बटे में दो कितना हो जाएगा आपका, तीन का स्क्वायर नौ, और ये हो जाएगा नौ बटे में दो। हम बात करते हैं ए टू टू की, दूसरे रो दूसरे कॉलम की जगह, मतलब आई की जगह दो रखो और जे की जगह भी दो रखो, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा ए टू टू, और यहाँ पर बराबर में आप लिखेंगे दो प्लस दो का होल स्क्वायर, मतलब दो हो गया प्लस का दो हो गया और इसका स्क्वायर, और बटे में आपका कितना हो जाएगा दो, दो प्लस दो कितना हो जाएगा चार, चार का स्क्वायर सोलह, और ये आपका हो गया सोलह बटे में दो, मतलब आपका हो गया ये आठ। अब इसको आपको छोड़ना नहीं है, पूछा गया है कि एक दो क्रॉस दो आव्यूह ए, ए is equal ए बराबर क्या है आई जे की रचना करना है। अब आव्यूह आपको दिखाना है, वो आव्यूह के एलिमेंट कौन कौन से होंगे। तो अभी आपने ये लेट कर लिया था, मान लिया था ना, लेट कर लिया था A is equal to A one one, A one two, A two one, A two two. अब उसी के प्लेस पर आप आव्यूह, अब जब आपको एलिमेंट पता चल गए अवयव, तो आप रख दें। ए वन वन कितना है, दो है, ए वन टू कितना है आपका, नौ बटे दो है, ए टू वन भी आपका कितना हो जाएगा, नौ बटे दो हो जाएगा, और ए टू टू भी आपका कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, आव्यूह के एलिमेंट हो जाएंगे, और आप देख रहे हैं दो क्रॉस दो का आव्यूह है, और यही आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। अब मेरे भाई एक बात बताओ, अगर इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन आपके पास आ जाए इस टाइप से कि आपके आव्यूह ये दिए गए हैं दो क्रॉस दो या दो क्रॉस तीन या दो क्रॉस तीन क्रॉस तीन, ठीक है, मतलब कोई भी आव्यूह दे दिया जाए और आपको इस फॉर्म में अपने क्वेश्चन दे दिया जाए, तो हमें लगता है आपको कोई प्रॉब्लम इस क्वेश्चन में होनी चाहिए, ठीक है मेरे भाई। तो आप इसको नोट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम कोई तकलीफ हो तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, ठीक है। तो नोट कर लीजिए आप। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री स्टार्ट करते हैं। देखो कह रहा है कि दिए गए समीकरण से एक्स वाई जेड का मान आपको ज्ञात करना। क्वेश्चन बहुत ही ईजी है और एक्स वाई जेड के जितने वैल्यू आपको पूछे जाते हैं या निकाले जाते हैं, एक्स वाई जेड हो गया, एक्स वाई जेड डब्लू हो गया, एक्स प्लस वाई हो गया, ठीक है, मतलब इस टाइप के जितने क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं वो सभी क्वेश्चन आप करके जाएंगे पेपर में। देखो क्वेश्चन ये कह रहा है कि x plus y plus z, x plus z और वाई प्लस जेड बराबर दिया गया नौ पाँच सात। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होता है कि x plus y plus z बराबर आपको नौ दिया गया है, एक्स प्लस जेड बराबर आपको पाँच दिया गया है और वाई प्लस जेड बराबर सात दिया गया है। तो इसको आप पहले बाहर लिखें, ठीक है। तो इसको आप लिखेंगे x plus y plus z बराबर कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। यहाँ पर आप लिखेंगे एक्स प्लस जेड बराबर आपका कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और वाई प्लस जेड बराबर आपका ये हो जाएगा सात। इसको आपको समीकरण नंबर एक, समीकरण नंबर दो, समीकरण नंबर तीन आपको मान लेना है, ठीक है। समीकरण नंबर तीन आपको इसको मान लेना। अब देखो कैसे सॉल्व करेंगे, इक्वेशन सॉल्व करना आपको आना चाहिए। इस क्वेश्चन अगर सॉल्व कर ले जाते हैं तो क्वेश्चन बहुत ही ईजी वे में सॉल्व हो जाएगा।
आप देख रहे हैं मेरे भाई यहाँ पर तीन दिए गए हैं, वह चर आपको कितने दिए गए हैं, तीन, एक्स वाई जेड। यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर है एक्स एक्स और जेड। हम एक चीज़ कर सकते हैं मेरे भाई, इन दोनों इक्वेशन को अगर हम माइनस कर दें, इन दोनों देख रहे हो, अगर हम इन दोनों इक्वेशन को माइनस कर दें तो एक्स से एक्स कट जाएगा, जेड से जेड कट जाएगा, हमारे पास एक अकेला वाई की वैल्यू हमें पता चल जाएगी, ठीक है। तो आइए देखिए हम लिखेंगे समीकरण, समीकरण एक माइनस समीकरण नंबर दो, ठीक है। देखो कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर देख रहे हैं आप x plus y plus z बराबर कितना दे दिया गया है, नौ दे दिया गया है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं दूसरे वाले में x plus Z बराबर कितना दे दिया गया है, पाँच दे दिया गया है, ठीक है। अगर हम माइनस कराते हैं तो सिंबल चेंज हो जाएगा, यहाँ पर प्लस है तो माइनस, यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर प्लस है तो माइनस, यहाँ पर प्लस है तो माइनस, ठीक है मेरे भाई, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं है। एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा। देखो वाई के बाद तो कोई है नहीं, तो इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं प्लस का जीरो, एक्स प्लस का जीरो प्लस का जेड, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप वाई ऐसे लिख लो, ठीक है। वाई माइनस का जीरो क्या हो जाएगा, वाई ही हो जाएगा, और प्लस माइनस ये जेड कैंसिल हो गया, तो यहाँ भी माइनस ही होगा, तो नौ में से पाँच जाए कितना आ जाएगा, चार, मतलब वाई की वैल्यू आपको कितनी मिल गई, चार मिल गई, ठीक है। वाई आपको पता चल गया। अब आप देख रहे हैं अगर वाई पता चल गया तो यहाँ से जेड पता चल जाएगा। देखो समीकरण नंबर तीन, इसको आप लिख सकते हैं put in, put in third, third में आप पुट करेंगे वाई की वैल्यू चार है, तो चार प्लस का जेड बराबर कितना हो गया आपके पास, सात हो गया, तो जेड बराबर आपका कितना हो जाएगा, सात माइनस का चार, और जेड बराबर आपका हो जाएगा तीन। तो जेड की वैल्यू कितनी चल पता चल गई आपको, तीन पता चल गई। आप देख रहे हैं समीकरण नंबर दो, अब जेड की वैल्यू आप पुट कर दें, पुट इन सेकेंड में, आप सेकेंड में पुट करेंगे तो देखो एक्स की वैल्यू आपको नहीं पता, एक्स की वैल्यू ही हमको निकालनी है, प्लस का जेड दिया गया, जेड की जगह आप तीन रखो, बराबर कितना हो जाएगा पाँच। तो आप यहाँ से देख रहे हैं एक्स बराबर कितना हो जाएगा पाँच माइनस का तीन, और आप देख रहे हैं कि एक्स बराबर यहाँ से कितना चल गया दो। तो एक्स वाई जेड की वैल्यू आपको पता चल गई, एक्स की वैल्यू दो, वाई की वैल्यू तीन और जेड की वैल्यू चार, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत ही आसान है। अब देखो एक्स वाई जेड जितने क्वेश्चन इस टाइप से बनते हैं, चर मतलब इसमें आपको एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू, डब्लू दे दिया जाए उसकी वैल्यू निकालो, एक्स प्लस वाई की वैल्यू निकालो, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन जो आपको मिले वो क्वेश्चन आपको करना है, ठीक है, क्योंकि यही क्वेश्चन कई बार पूछा गया पेपर में, ये क्वेश्चन सेम यही क्वेश्चन, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप कर लेना, इस क्वेश्चन को आप नोट कर सकते हैं, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, नोट कर लिए। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है कि एक्स तथा वाई ज्ञात कीजिए यदि एक्स प्लस वाई बराबर ये मैट्रिक्स आपको दे दी गई है और यहाँ पर तथा एक्स माइनस वाई बराबर ये मैट्रिक्स दे दी गई, ठीक है। अब देखो उल्टा कर दिया, ठीक है। अब देखो वहाँ पर आपको x plus y plus z मतलब दोनों मैट्रिक्स दे दी गई थी, लेकिन अब यहाँ पर देखो मैट्रिक्स का अगर आपको जोड़ घटा आता है, मैट्रिक्स का आव्यूह का यहाँ पर आपको जोड़ घटा आना चाहिए, ठीक है। आव्यूह का, आव्यूह का जोड़ और घटाना, अगर आप जोड़ घटाना जानते हैं आव्यूह का जोड़ और घटाओ, ठीक है। देखो जोड़ और घटाओ अगर आप जानते हैं तो ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी वे में सॉल्व होगा। देखो कैसे, अब अभी आप आप भी ना देखेंगे, आप x प्लस वाई देखें, आप x माइनस वाई देखें। देखो मेरे भाई, आप देख रहे हैं कि x प्लस वाई यहाँ पर दिया गया, यहाँ पर x माइनस का y दिया गया। हम क्या कर सकते हैं कि ये जो x या तो कटे या तो y कटे, तभी तो हमको x और y की वैल्यू पता चल पाएगी। अगर या तो x कटेगा तो हमें y की वैल्यू पता चल पाएगी, अगर y कटेगा तो x की वैल्यू पता चल पाएगी। अगर x की वैल्यू पता चलती है तो किसी समीकरण में हम रखेंगे तो y की वैल्यू पता चलेगी, अगर y की वैल्यू पता चलती है तो किसी समीकरण में रखेंगे हम x की वैल्यू पता चल पाएगी। ठीक है, क्वेश्चन बहुत ही आसान है। देखो कैसे, यहाँ पर आप देख रहे हैं x प्लस वाई दिया गया, यहाँ पर x माइनस का y दिया गया। मेरे भी अगर हम दोनों समीकरण को जोड़ लें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं माइनस का y, यहाँ पर आप देख रहे हैं प्लस का y, तो माइनस प्लस से कैंसिल हो जाएगा, x x जुड़ जाएगा, दो एक्स आ जाएगा। देखो कैसे करते हैं, आपको करना क्या है, आपको करना है, लिखना है कि हल, सॉल्यूशन। ठीक है, देखो करोगे क्या, अगर हम x प्लस का y, x प्लस का y और प्लस कर दें x माइनस का y से, ठीक है, अगर हम दोनों क्या करते हैं प्लस कर देते हैं तो इधर भी वही काम होगा। अगर हम दोनों समीकरण को जोड़ रहे हैं x plus y x minus y, तो दोनों आव्यूह भी आपस में जुड़ जाएंगे। तो पहला आव्यूह क्या था आपका x प्लस वाई, जो पहले x प्लस वाई लिखा है तो पहले x प्लस वाई लिखो, पाँच दो जीरो नौ, ठीक है, फिर प्लस का, क्योंकि प्लस कर रहे हैं आप, देखो यहाँ पर कौन सा सिंबल है प्लस का, तो यहाँ भी प्लस का सिंबल लगेगा, थ्री सिक्स जीरो माइनस का वन, ठीक है, तीन छः जीरो एक हो गया। मेरे भाई अगर हम ये ब्रैकेट हटा दें, ब्रैकेट हटा दिया गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्लस का वाई माइनस का वाई कैंसिल हो गया, एक्स एक्स कितना हो जाएगा दो एक्स, तो यहाँ पर कितना हो गया दो एक्स हो गया। अगर हम इधर जोड़ लिए हैं तो इधर भी जोड़ना पड़ेगा, अरे इधर जोड़े ही तो है तभी तो कटा कट गया है, तो इधर भी आप जोड़ो तो पाँच तीन आठ, ठीक है, पाँच तीन कितना हो जाएगा आपका आठ हो जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं दो, देखो ए वन वन की जगह आप जोड़ो तो इधर भी ए वन वन की जगह ही जुड़ेगा। अगर आप ए वन टू ले रहे हो तो यहाँ भी ए वन टू, तो पाँच तीन आठ दो छः आठ, ये हो गया आपका। यहाँ पर आप देख रहे हो जीरो, यहाँ पर एक सेकंड में देख लूँ क्वेश्चन यही है आपका, हाँ ठीक है जीरो जीरो, तो अगर यहाँ पर आप जीरो में जीरो जोड़ेंगे तो जीरो ही आएगा। और यहाँ पर आप देख रहे हैं नौ माइनस का एक, तो नौ माइनस का कितना आता है आपका आठ आता है, आठ आता है, ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर यहाँ से कोई चीज़ गुणा में रहती है तो इक्वल किधर कितने में आएगी, भाग में आएगी, भाग में आएगी ना, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा एक बटे में दो, और ये आपका मैट्रिक्स हो जाएगा आठ आठ जीरो आठ, ठीक है मेरे भाई। अब आप जानते हैं कि अगर भाग होगा तो हर एक मैट्रिक्स में भाग होगा, अगर गुणा होगा तो हर एक मैट्रिक्स मतलब हर एक अवयव में, हर एक अवयव में गुणा होगा और हर एक अवयव में भाग होगा। तो आप यहाँ से x की वैल्यू क्या निकाल पाएंगे, सभी जगह आप दो से भाग कराओ तो आठ बटे में दो कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, आठ बटे में दो कितना हो जाएगा, यहाँ भी क्या हो जाएगा चार हो जाएगा, जीरो बटे में दो जीरो ही होता है, आठ बटे में दो कितना हो जाएगा चार, मतलब सब कितना हो गया आधे हो गए, मतलब भाग हो गया दो से। अगर मेरे भाई x की वैल्यू आपको पता चल गई तो अब y की वैल्यू तो आप विदाउट कोई हेजिटेशन के आप निकाल सकते हैं। देखो कैसे, चाहे आप समीकरण नंबर मतलब इसमें रख दो या आप इस वाले में रख दो। तो आइए हम देखो इसमें करेंगे तो फिर माइनस कॉमन लेना पड़ेगा, दिक्कत हो जाएगा ना, हम इसी में करते हैं, ठीक है। समीकरण नंबर एक में x प्लस वाई, तो x की वैल्यू आपको यहाँ से निकली गई है चार चार जीरो चार, फिर प्लस का y लिखेंगे, है कि नहीं, प्लस का y लिखेंगे बराबर, उधर क्या मैट्रिक्स दे, दे दी गई है दो सॉरी पाँच दो जीरो नौ, ये आपको क्या हो जाएगा मैट्रिक्स आपकी बनेगी। इधर x की जगह हम x मैट्रिक्स रख दिया गया, प्लस का y हमें निकालना है और बराबर के इधर जो मैट्रिक्स हमको दी गई थी वही हम मैट्रिक्स लिख ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ से मेरे भाई जब आप y की वैल्यू निकालेंगे तो एक बात बताओ, ये मैट्रिक्स प्लस का है, इक्वल को उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, तो पहले उधर क्या प्लस वाला लिखेंगे पाँच दो जीरो नौ जो आपको मैट्रिक्स प्लस में दी गई उसको लिख लो, और इधर ये प्लस में तो उधर जाएगा किसमें हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा चार चार जीरो चार, ठीक है मेरे भाई। देखो तो y बराबर क्या हो जाएगा आपका, y बराबर आप देख रहे हैं पाँच में से चार जाए कितना आएगा एक आएगा, दो में से चार जाएगा माइनस का दो आ जाएगा, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो, चार में से माइनस का चार, चार में से माइनस चार जाएगा कितना हो जाएगा पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका y मैट्रिक्स हो जाएगा। तो x की वैल्यू को कौन सी हो जाएगी ये चार चार जीरो चार, और y की जो आपकी वैल्यू होगी मैट्रिक्स आपकी बनेगी एक माइनस का दो जीरो और पाँच। यही आपका मेरे भाई x और y का आंसर होगा, x y का मान होगा, ठीक है। तो देखो अब जो x y से आपको क्वेश्चन इस टाइप से मिलेंगे, x प्लस वाई दिया जाएगा। अगर मान लो यहाँ पर तीन क्रॉस तीन, यहाँ पर देखो दो क्रॉस दो का मैट्रिक्स था, अगर मान लो तीन क्रॉस तीन का मैट्रिक्स आपको मिल गया तो, तो भी आप कर लेना, ठीक है। या अगर हो सकता तो मैं क्वेश्चन बताऊंगा, लेकिन आगे आने वाले क्वेश्चन में क्या पता अगर, अगर हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में मिलता है तो इसमें नहीं तो अगले में मैं बताऊंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन जिस तरह से मैंने कलेक्ट किया उसी तरह से मैं आपको बता रहा हूँ। तो अगर इस टाइप से क्वेश्चन अगर आपको मिल जाएंगे, मैट्रिक्स का जोड़ घटा और एक्स वाई की वैल्यू अगर आपको निकालनी है, तो हमें नहीं लगता आप कि एक्स वाई की वैल्यू आप यहाँ से कोई प्रॉब्लम होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लें। अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है मेरे भाई। तो नोट कर लो इससे पहले। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर आपका ये देखते हैं। क्वेश्चन बहुत ही आसान है और क्वेश्चन कई बार पूछा गया, ठीक है। तो यदि ए बराबर आपको ये मैट्रिक्स दे दी गई है तो आपको दिखाना है ए क्यूब माइनस तेईस से माइनस का चालीस आई बराबर जीरो, ठीक है। जीरो का मतलब होता है जीरो मैट्रिक्स यहाँ पर दिया गया। जीरो का मतलब यहाँ पर क्या है, जीरो मैट्रिक्स। ये जीरो थोड़ा सा बड़ा बनाओ, शून्य मतलब ये आप इस तरह से थोड़ा बनाएं, ठीक है। ये जीरो मैट्रिक्स आपको दिखाना है, मतलब कि आप ए क्यूब निकालें, फिर माइनस कराएं तेईस से, फिर माइनस चालीस आइडेंटिटी मैट्रिक्स कराएं, तो आपको एक शून्य आव्यूह मिलेगा, जीरो मैट्रिक्स मिलना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन कैसे होगा देखो, अगर हम ए क्यूब की बात करें मेरे भाई, ए क्यूब आपको कैसे निकाल पाएंगे, तो ए गुणे ए गुणे ए कराएंगे तो आपको ए क्यूब मिलेगा। लेकिन क्या आप तीनों का एक साथ कराते हैं? नहीं, हम दो का गुणा कराएंगे, दो बार ए मैट्रिक्स का गुणा कराएंगे, फिर हमें ए स्क्वायर मिलेगा, और ए स्क्वायर का ए में गुणा कराएंगे तो हमें ए क्यूब मिलेगा। तो ये ए स्क्वायर पहले निकालो, ए स्क्वायर आपका क्या हो जाएगा, एक दो तीन तीन माइनस दो एक चार दो एक, ये हो गया। फिर आपको यही ए मैट्रिक्स लिखना पड़ेगा कि देखो ए गुणे ए करा रहे हैं तो एक दो तीन तीन माइनस का दो एक चार हो गया, दो हो गया, एक हो गया, ठीक है। अब गुणा कराना आप जानते हैं, आप पहला रो उठाओ, पहला रो और दूसरे मैट्रिक्स का पहला कॉलम, ठीक है। तो एक एक कम एक, देखो ये थोड़ा सा मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, एक लाइन जो मैं यहाँ पर लिखूंगा अभी लिख करके भी देखो बताता हूँ। एक एक कम एक प्लस दो तिहाई छः हो जाएगा, तीन चौके बारह, तो बारह छः अट्ठारह एक उन्नीस, तो यहाँ पर क्या हो गया उन्नीस। अब जो लाइन मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ ना, एक प्लस छः प्लस बारह, फिर मैं आगे वाले स्टेप में उन्नीस उन्नीस लिखता, ठीक है मेरे भाई, सॉरी। तो ये लाइन आपको करना है, क्योंकि अगर मैं करने लगूंगा तो बोर्ड छोटा पड़ जाएगा, और बोर्ड अगर छोटा पड़ जाएगा तो मुझे इरेज करना पड़ेगा, जो कि शायद आपको क्वेश्चन समझने में दिक्कत हो, ठीक है। तो ये जो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ उसको आप आगे एक लाइन बढ़ा लेना, फिर आपको करना है, ठीक है। पेपर में, शॉर्ट में पेपर में नहीं करना है। एक दुआई दो हो गया, दो दुनाई चार, लेकिन माइनस का चार हो गया क्योंकि यहाँ पर कितना है माइनस का है। दूसरे में आएंगे तो देखो तीन दुनाई छः, तो देख रहे हैं आप छः दो आठ, आठ में से चार जाएगा कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई। अब देखो तीसरे कॉलम में आओ, एक दो एक तिहाई तीन हो गया, दो एक कम दो हो गया, और आप देख रहे हैं तीन एक कम तीन हो गया, तीन तीन छः, छः दो आठ, तो ये आपका हो गया आठ, ठीक है मेरे भाई। कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो पहला रो आपने यहाँ से ले लिया, अब दूसरा रो लो, फिर सभी कॉलम में मल्टीप्लाई करो। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि तीन एक कम तीन हो गया, फिर आप यहाँ पर आएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का छः हो जाएगा, फिर यहाँ पर प्लस का चार। तो देख रहे हैं आप चार दो छः, चार तीन सात, और सात में से छः जाएगा तो आपका आ जाएगा एक, ठीक है, ये हो गया। अब दूसरा रो और दूसरा कॉलम, ठीक है मेरे भाई। देखो तीन दुनाई कितना हो जाएगा आपका छः, बहुत सावधानी से कराना है। देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, दो दुनाई चार हो गया, ठीक है। यहाँ पर आओ एक दुआई दो हो जाएगा, तो छः चार दस और दो बारह, तो ये कितना हो जाएगा आपका बारह हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं है। तीसरे कॉलम में आओ, तीन एक तो आपका हो जाएगा तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ हो गया, माइनस का आपका हो जाएगा दो, दो एक कम दो और प्लस का एक, तो नौ एक दस और दस में से दो जाएगा आपका आ जाएगा आठ, ये कितना हो जाएगा आपका आठ हो जाएगा। यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं, देखो अब आप देख रहे हैं तीसरा रो ले रहे हैं और सभी कॉलम में हमें कराना पड़ेगा, ठीक है। तो आइए चार एक कम चार, दो तिहाई छः प्लस का छः हो जाएगा, एक चौके चार, एक चौक कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, तो चार चार आठ और आठ छः चौदह, मतलब छः चार दस चार चौदह, ये आपका हो गया चौदह। चार दुनाई आठ हो जाएगा, दूसरे कॉलम में आओ, चार दुनाई आठ, देखो माइनस है तो माइनस का दो दुनाई चार हो जाएगा, एक दुनाई दो हो जाएगा, तो आठ दो दस, दस में से छः गया, दस में से चार जाएगा आपका छः आएगा, ठीक है। दस में से चार जाएगा कितना आ जाएगा छः।
अब देखो चार तिहाई आपका हो गया बारह, दो एक कम दो, एक एक कम एक, तो बारह दो चौदह एक पंद्रह, ये आपका हो गया पंद्रह, ठीक है मेरे भाई। तो ये आपको मिला ए स्क्वायर। ए स्क्वायर कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, चार हो गया, आठ हो गया, एक बारह आठ हो गया और चौदह सोलह पंद्रह हो गया, ठीक है मेरे भाई। आइए देखो अब हमें ए क्यूब अगर निकालना है तो कैसे निकालोगे। ए क्यूब अगर आपको निकालना है तो आप ए स्क्वायर जो आप अभी निकाले हैं उसमें ए से फिर मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो कैसे आएगा देखो, ये आपका हो गया उन्नीस, चार आठ एक बारह आठ और चौदह छः पंद्रह, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें ए का फिर गुणा करा दो, ए मैट्रिक्स ये वाली, एक दो तीन, तीन माइनस का दो एक, चार दो एक, ठीक है, ये आपका हो गया। मल्टीप्लाई कैसे कराओगे देखो, जैसे ऊपर कराया गया है, उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस हो गया, उन्नीस से कम उन्नीस, चार तिहाई बारह, तो ये हो गया बारह, और आठ चौको बत्तीस, ये हो गया बत्तीस, ठीक है। तो आप देख रहे हैं मेरे भाई नौ दो ग्यारह, ग्यारह और दो तीन तेरह, ठीक है, नौ चार तेरह के तीन हासिल एक आप क्या, एक एक दो, दो तीन पाँच, पाँच एक छः, ये हो गया आपका तिरसठ। कितना हो गया मेरे भाई, तिरसठ, तिरसठ हो गया, ठीक है। कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं होनी चाहिए। अब दूसरे में आओ, उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस दूना अड़तीस हो जाएगा, माइनस का आठ, क्योंकि चार दूना ही आठ होता है, उन्नीस दूना अड़तीस, चार दूना ही आठ, माइनस का आठ दूना ही सोलह, आठ दूना ही सोलह हो गया। तो आप देख रहे हैं कि ये कितना हो जाएगा, माइनस का आठ प्लस का सोलह, कितना हो जाएगा, प्लस का आठ हो जाएगा, प्लस का आठ हो जाएगा, और अड़तीस दो चालीस छः छियालीस हो गया, फोर्टी सिक्स आ गया आपका ये, ठीक है। जोड़ना घटाना आपको आना चाहिए। देखो उन्नीस में कितना हो जाएगा आपका, सत्तावन हो जाएगा, चार एक कम चार, दो क्वेश्चन तो अभी कैलकुलेशन ज़्यादा है ना, आठ एक कम आठ, तो आप देख रहे हैं मेरे दोस्तों आठ चार बारह, आठ चार बारह, सत्तावन में बारह जोड़ो सात दो नौ, पाँच एक छः, तो कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन, ये आपका आ गया मेरे भाई सिक्सटी नाइन, उनहत्तर, ठीक है। अब दूसरा आपको रो लेना पड़ेगा, सभी कॉलम में मल्टीप्लाई कराओ तो एक सत्ते सात हो गया, बारह तिहाई बारह तिहाई छत्तीस, छत्तीस हो गया, आठ चौको बत्तीस, बत्तीस हो गया, ठीक है। तो आप देख रहे हैं बत्तीस तीस तीस साठ छाछठ सड़सठ अड़सठ उनहत्तर, ये कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन, उनहत्तर हो गया आपका। आइए दूसरे में आओ, एक दो आई दो हो गया, बारह दूनाई चौबीस, एक दो आई दो, देखो एक लिख रहा हूँ ना, यही यही सब गलती होता है, एक दो आई दो हो गया, बारह दूनाई चौबीस माइनस का चौबीस हो गया, और आठ दूनाई सोलह, ये आपका हो गया सोलह, ठीक है। सोलह दो अट्ठारह और अट्ठारह दो बीस, चार दो छः, मतलब आपका आ जाएगा ये माइनस का छः आपका आ जाएगा, ठीक है। सॉल्व करोगे तो एक तिहाई तीन, बारह एक कम बारह, आठ एक कम आठ, बारह आठ बीस, बीस तीन तेईस, ये आपका आ जाएगा तेईस, ठीक है। आइए चौदह एक कम चौदह, छः तरीक अट्ठारह, पंद्रह चौका साठ, पंद्रह चौका साठ हो गया, साठ दस सत्तर, दस अस्सी, दस नब्बे, दो बानवे, तो ये आपका हो जाएगा नाइन्टी टू। देख लो आठ चार बारह एक दो, छः एक सात एक आठ एक नौ, नब्बे बानवे, ठीक है, ये आपका आ गया। चौदह दूना अट्ठाईस माइनस का बारह, छः दूना बारह माइनस का पंद्रह दूना तीस, ठीक है, तीस आ गया। तीस बीस पचास, पचास आठ अट्ठावन, अट्ठावन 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 में से दस घटाओ अड़तालीस, अड़तालीस में से दो घटाओगे तो छियालीस, तो प्लस का ये आपका आ जाएगा छियालीस, ठीक है। चौदह दो आठ चौदह तिया बयालीस, ठीक है, छः एक कम छः प्लस का छः हो गया, और पंद्रह एक कम पंद्रह, तो पंद्रह चालीस हो गया। आप देख रहे हैं छः पाँच ग्यारह दो तेरह तीन हासिल एक आ गया, चार एक पाँच एक छः आपका तिरसठ, चालीस दस पचास दस साठ और एक दो तीन, ठीक है, तो तिरसठ हो गया, ये आपका आ गया तिरसठ। तो आप देख रहे हैं मेरे भाई ए क्यूब, मतलब ए क्यूब जो आपका बनता है वो आपका बनता है तिरसठ माइनस का छः, सॉरी तिरसठ छियालीस उनहत्तर, उनहत्तर माइनस का छः तेईस और बानवे छियालीस तिरसठ, ठीक है। तो ये आपके एलिमेंट हो गए। अब देखो आपको करना क्या है, देख रहा हूँ मैं एक सेकंड कहाँ तक आपको दिख रहा है, नीचे तक, ठीक है, आपको अभी दिख रहा है। देखो मेरे भाई आप जब देखो यहाँ पर, अब थोड़ा सा मैं शॉर्ट में करना चाहूँगा। देखो यहाँ पर आप तेईस ए दिया गया ना, अब देखो ए क्यूब आपको पता चल गया, तेईस ए पता चल जाए और माइनस का चालीस आई, मतलब चालीस आई पता चल जाए आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो आप एक साथ जोड़ जोड़ लेंगे, मतलब घटा लेंगे, जोड़ लेंगे, जो भी करना पड़ेगा, तो हमें क्वेश्चन आंसर हमारा मिल जाएगा, मतलब जीरो आना चाहिए। ये कैसे हुआ देखो, तेईस का ए में मल्टीप्लाई करो, अगर हम तेईस ए निकालना चाहें, तेईस ए, तेईस ए निकालना चाहें तो देखो गुणा कराओ, ये इसी वक्त यहीं पर गुणा करा लो, तेईस एक कम तेईस हो जाएगा, तेईस दूना छियालीस हो जाएगा, तेईस दूना छियालीस हो जाएगा, और तेईस तिया कितना हो जाएगा उनहत्तर, सिक्सटी नाइन हो गया, ठीक है। तेईस तिया उनहत्तर, तेईस तिया उनहत्तर, सिक्सटी नाइन हो गया, तेईस दूना छियालीस लेकिन माइनस का छियालीस होगा, और तेईस एक कम तेईस ये आपका हो जाएगा, तेईस चौका बावन, बावन हो जाएगा, तेईस चौका चार तीन बारह बानवे, चार तीन बारह दो हासिल एक चार दूनी आठ बानवे, बानवे, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा नाइन्टी टू, बानवे हो जाएगा, तेईस दूना छियालीस हो जाएगा और तेईस एक कम तेईस हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं तुरंत आपने निकाल लिया तेईस ए, तेईस ए आपका निकल गया, ठीक है। अच्छा अब देखो हमें चालीस आइडेंटिटी मतलब चालीस आई निकालना पड़ेगा, तो कोई दिक्कत है, चालीस को one zero one, sorry one zero zero, zero one zero और जीरो जीरो वन मल्टीप्लाई करा दो, तो एक की जगह चालीस चालीस हो जाएगा, यहाँ चालीस जीरो जीरो, यहाँ पर जीरो चालीस जीरो, जीरो जीरो चालीस और चालीस आइडेंटिटी मैट्रिक्स बहुत ही ईजी है, ठीक है।
अब देखिए जो आपका इक्वेशन दिया गया ए क्यूब माइनस का तेईस से माइनस का चालीस है, अब हम इसी के अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक है। अब देखो सबसे पहले ए क्यूब दिया गया तो आप ए क्यूब की वैल्यू लिखो। ए क्यूब की वैल्यू कितनी दे दी गई है, ए क्यूब की वैल्यू आप देखो लिखा गया यहाँ पर तिरसठ, छियालीस और उनहत्तर, ठीक है। ये आपका ए क्यूब की वैल्यू दी गई है। यहाँ पर देख रहे हैं आप उनहत्तर माइनस का छः और तेईस, ठीक है, माइनस का नहीं प्लस का तेईस, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं बानवे और छियालीस, यहाँ पर आपका हो गया तिरसठ, ठीक है मेरे भाई, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं होगी। अब आप देख रहे हैं माइनस का तेईस दे दिया गया, तो माइनस का तेईस अभी हमने आपको बताया, देखो ये माइनस का तेईस ए, ठीक है, क्या आपकी वैल्यू आई, ये तेईस हो गया, यहाँ पर छियालीस हो गया, यहाँ पर आपका उनहत्तर हो गया। एक सेकंड में देख लो आपका क्लास कंटिन्यू है या नहीं है, हाँ ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तेईस छियालीस उनहत्तर हो गया, ये आपका उनहत्तर हो गया, ये आपका माइनस का छियालीस हो गया, ये आपका आपका तेईस हो गया, बानवे छियालीस और ये आपका हो गया तेईस, ठीक है मेरे भाई, यहाँ पर हो गया। अब देखो माइनस का चालीस आई, मतलब चालीस आई माइनस ऐसा रहने दो, चालीस आई कैसे करेंगे, आइडेंटिटी मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई करा दो, यहाँ पर हो जाएगा चालीस जीरो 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 चालीस जीरो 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 चालीस, ठीक है, ये आपका हो गया। अब देखो सॉल्व कैसे करोगे, इन दोनों का माइनस करा लो, फिर जो आए फिर माइनस करा दो, बहुत ही ईजी कंसेप्ट के साथ, ठीक है, कोई लोचा वाला काम नहीं, पहले इन दोनों को माइनस करा दो, फिर जो आए उसके साथ इसको माइनस करा दो। तो देखो कैसे होगा, तिरसठ में से तिरसठ में से आप जब तेईस माइनस कराएंगे तो कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। तिरसठ माइनस तेईस कराना चालीस ही आएगा। छियालीस में से माइनस का छियालीस घटाएंगे कितना आएगा, जीरो आएगा। उनहत्तर में से उनहत्तर घटाएंगे कितना आएगा, जीरो आएगा। उनहत्तर में से उनहत्तर घटाएंगे जीरो आएगा। माइनस का छः, देखो माइनस का छियालीस, आप देख रहे हैं माइनस का छः, देखो माइनस का छः हो गया और ये माइनस ये माइनस प्लस हो गया, माइनस माइनस प्लस, ये आपका हो गया छियालीस। माइनस प्लस माइनस होगा, लेकिन सिंबल किसका लगेगा, प्लस का लगेगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, प्लस का चालीस, मतलब चालीस हो गया, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तेईस माइनस तेईस आपका जीरो हो जाएगा। यहाँ पर भी बानवे माइनस बानवे जीरो, ये आपका कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। छियालीस माइनस छियालीस जीरो, यहाँ पर आप देख रहे हैं तिरसठ माइनस का तेईस चालीस हो गया, कितना हो गया, चालीस हो गया। और आप देख रहे हैं ये भी वही चीज़ लिखा गया है, माइनस का चालीस जीरो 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 चालीस जीरो और जीरो जीरो, ये आपका हो गया चालीस, ठीक है। तो आप देख रहे हैं सेम मैट्रिक्स दोनों दी गई है, चालीस में से चालीस जाएगा जीरो, यहाँ पर भी चालीस में से चालीस जाएगा जीरो, यहाँ पर भी चालीस में से चालीस जाएगा जीरो। तो आपकी मैट्रिक्स तो कौन सी बनेगी, मैट्रिक्स आपकी ये वाली बनेगी, जीरो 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 और जीरो जीरो जीरो, यहाँ पर भी जीरो जीरो जीरो। और इस मैट्रिक्स को क्या कहते हैं हम, शून्य मैट्रिक्स, मतलब ओ से ऐसे दर्शा देते हैं, ठीक है। तो ये आपका देखो प्रूफ करना था, ये आपको क्या करना था, प्रूफ करना था। देखो ये जीरो मैट्रिक्स अब जीरो हो गई, तो जीरो मैट्रिक्स को हम किससे दर्शाते हैं, जीरो ओ, ठीक है, शून्य आव्यूह। तो देखो ये शून्य आव्यूह आपको क्या करना था, प्रूफ करना था मेरे भाई, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, बस क्वेश्चन को आपको करना क्या है ना, थोड़ा सा सतर्कता से इन सभी क्वेश्चन को सॉल्व करना, क्योंकि गलती हो जाती है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो हमें लगता है क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। ये क्वेश्चन आज हम पांच क्वेश्चन लिए हैं, यहाँ तक क्वेश्चन आपको रखते हैं, फिर हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। देखो जितने क्वेश्चन मैट्रिक्स से बन सकते हैं या प्रीवियस ईयर में आए हैं, हम उन सभी क्वेश्चंस को करेंगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं है। बस अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं तो चैनल को मेरे भाई जरूर सब्सक्राइब करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना मेरे भाई आपको ये क्लास कैसा लगा, ठीक है। जिससे मैं आपको और भी क्लासेस प्रोवाइड कराऊंगा। अभी देखो मैं हमने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जितने क्वेश्चन बन सकते थे उनको मैंने कराया, ठीक है। आप भी के जितने मतलब जितने आपके एक महीना पेपर अभी बाकी है, ठीक है, होने में, तो इस एक महीने में हम जितने प्रीवियस ईयर हैं जितने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो सभी मैं आपको कराऊंगा, ये हमारी गारंटी है, ठीक है। तो आज के लिए मेरे भाई बस इतना ही। Thank you so much for watching, please subscribe the channel and press the bell icon for notification. I will meet you next session. Thank you मेरे भाई।